Guys, welcome to my channel the tarot vibes. So guys, आज हम देखने वाले हैं LOVE READING जो होने वाली है नवंबर मंथ में one to ten of November. So guys, हम देखेंगे आपकी लव लाइफ में क्या है, कैसे चल रही है आपकी लव लाइफ, क्या हो सकता है आपकी लव लाइफ में। ओके, और गाइज़ ये एक जनरल रीडिंग होने वाली है, सभी से रेजोनेट हो ये ज़रूरी नहीं है। तो गाइज़ अपनी सिचुएशन में से ज़बरदस्ती फिट ना करे। ओके, हो सकता है किसी से कुछ परसेंट ही रेजोनेट करे। सो गाइज़ अगर आपसे रेजोनेट करती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और गाइज़ बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको मेरी सारी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। ओके ओके गाइज़, तो हम स्टार्ट करते हैं। हेलो, तो हम देख लेते हैं नेक्स्ट cancer राशि के लिए, kark राशि, Knight of Pentacles, Judgment, the Empress, Six of Swords, the Chariot, Page of Pentacles, Temperance. तो गाइस मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आपकी लाइफ में कोई आ रहा है। ओके, ऐसा कोई पर्सन आ रहा है जिसको आप बहुत टाइम से मिले नहीं हो। ओके, बहुत टाइम से आप उनसे कम्युनिकेशन नहीं हुआ है आपका, ऐसा कोई पर्सन आ रहा है। हो सकता है कोई आपके एक्स पर्सन आपकी लाइफ में आ रहे हैं। ओके, सो गाइज मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आपकी तरफ एक बहुत बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी आ रही है, एक कह सकते कि एक गुड न्यूज़ आ रही है आपके तरफ। ओके, हो सकता है कि अगर कोई मैरिड पर्सन है, कोई मैरिड वुमन है जो हो सकता है कि प्रेगनेंसी आप बहुत टाइम से चाह रहे थे। सो गाइज मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है। ओके, और मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि अगर आप किसी तरह के प्रॉब्लम में थे, किसी तरह के सेपरेशन में थे, सो गाइज़ यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि आपके कोई एक्स पर्सन भी आपकी तरफ आ सकते हैं। ओके, बट मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि आप इस वक्त उस गुड न्यूज़ को एक्सेप्ट करने के मूड में नहीं हो और जो भी एक पर्सन आ रहे हैं, जो भी एक्स पर्सन आपकी लाइफ में इस वक्त आने वाले हैं, आप उनको बिल्कुल भी चाह नहीं रहे हो कि वो इस वक्त आपकी लाइफ में आए, because हो सकता है कि पास्ट में आपको उनकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम उठानी पड़ी, बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ आपको, बहुत ज़्यादा आपने ब्रेकडाउन फील किया है। That's why मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आप उन्हें अवॉइड कर रहे हो और ऐसा चाहते हो कि आपके लाइफ में कोई ऐसे पर्सन ना आए जो जिनकी वजह से आपने बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा पेन पेन झेला हो, पेन फील किया हो। ओके, सो मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आप इस वक्त बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट पोजीशन में हो, बहुत ज़्यादा एक स्ट्रिक्ट पर्सन बन चुके हो और आप बहुत ज़्यादा देख के, बहुत ज़्यादा देख पड़ताल करके ही अपने डिसीजंस लेते हो। आप बहुत ज़्यादा देखते हो कि क्या सही है और क्या गलत है, आप वो देख कर ही किसी तरह के डिसीजन लेते हो। बट गाइस मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि इस जो पर्सन आपकी तरफ आ रहे हैं वो इस वक्त एक अच्छे माइंडसेट से आ रहे हैं। जो भी उन्होंने पास्ट में आपके साथ किया है वो सारी चीज़ें इस वक्त नहीं दिख रही है, कोई बैड नेगेटिव नेगेटिव एनर्जी नहीं दिखाई दे रही है मुझे यहाँ पर। बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी दिखा रही है, एक पॉजिटिव वे में आपकी तरफ आ रहे हैं। हो सकता है कि वो आपके साथ फिर से कमिटमेंट कर ले, ओके, या हो सकता है कि वो आपके साथ एक फ्रेंडशिप का बॉन्ड रखने के लिए आ रहे हैं। बट मुझे यहाँ पे क्लियर नहीं है कि वो आपके लिए किस मकसद से आ रहे हैं। बट गाइज वो आ रहे हैं और इस वक्त वो आपके साथ एक पॉजिटिव एनर्जी लेकर आ रहे हैं, आपकी तरफ एक पॉजिटिव एनर्जी लेकर आ रहे हैं। ओके, बट गाइज मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि इस वक्त आप उन्हें एक्सेप्ट करने के मूड में नहीं हो और आप बहुत ज़्यादा डाउटफुल हो कि वो क्यों आ रहे हैं, या फिर इस तरह की एनर्जी है ये फिर क्यों आया है, इस तरह की एनर्जी है या या फिर क्यों आई है, इस तरह की एनर्जी है आपकी। ओके, बट आप इस वक्त यूनिवर्स से भी कह रहे हो कि ये पर्सन फिर से मेरी लाइफ में क्यों आए हैं। ओके, बट ये मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि इस वक्त जो पर्सन आपकी तरफ आ रहे हैं वो पहले वाले ही पर्सन है, बट जो उनकी एनर्जी है गाइज वो पहले की तरह नहीं है। इस वक्त वो आपकी आपकी तरफ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी लेकर आ रहे हैं। ओके, जो भी आपकी लाइफ में एक बैलेंस मिस हो गया था पास्ट में, वो इस वक्त आपकी लाइफ में एक बैलेंस लेकर आ रहे हैं। एंड आपको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनना पड़ेगा और आपको थोड़ा सा स्ट्रॉन्गली डिसीजन लेना पड़ेगा इन पर्सन के लिए। अगर आपको उनका प्रपोज़ल या उनकी जो भी जो भी उनकी एनर्जी होगी वो एक्सेप्ट आपको करनी है या नहीं करनी है, ये डिसीजन आपका होगा। Because मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आप उन्हें इस वक्त अवॉइड कर रहे हो और वो आपके पा आपकी लाइफ में आ भी जाएंगे तो भी आप डाउटफुल रहोगे कि ये पर्सन मेरी लाइफ में नहीं होना चाहिए था या मुझे पास्ट की चीज़ें वापस से नहीं दोहरानी है, इस तरह की एनर्जी है। ओके, तो हम और कार्ड्स देख लेते हैं। Okay, Queen of Pentacles, Queen of Cups, the Emperor. So guys ये कार्ड्स बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। जिस तरह से मैंने कहा कि जो भी पर्सन आपकी लाइफ में वापस आ रहे हैं वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव वे में आ रहे हैं, एक पॉजिटिव एनर्जी लेकर आ रहे हैं। और गाइज़ उनकी एनर्जी में बहुत ज़्यादा फीलिंग्स हैं, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है वो आप में। ओके, और बहुत ज़्यादा इमोशनल भी फील कर रहे हैं। हो सकता है कि वो बहुत ज़्यादा गिल्टी भी हो पास्ट के सिचुएशन से लेके, जो उन्होंने आपके साथ किया या जो जो उन्होंने अपनी लाइफ के साथ किया, ओके, सो मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि वो पर्सन आपकी तरफ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव वे में आ रहे हैं और बहुत ज़्यादा एक पॉजिटिव एनर्जी लेकर आ रहे हैं। और जो भी पर्सन आपकी लाइफ में आ रहे हैं इस वक्त उनकी जो एनर्जी है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, एक लॉजिकल पर्सन होकर आ रहे हैं। ओके, जो भी उन्होंने पास्ट में उनका बिहेवियर कैसा भी रहा हो, कैसी भी उनकी एनर्जी रही हो, बट गाइज इस वक्त जो है उनकी एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, एक स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी है। ओके, सो हम देख लेते हैं यूनिवर्स का क्या मैसेज है। What do you need to release? Guys ये कार्ड मुझे हर एक मुझे अभी दो बार आ चुका है। Okay, the answer you need to are coming. बिल्कुल मुझे ये कार्ड अभी दो बार दो रीडिंग में आ चुका है पहले भी। सो गाइज़ ये कार्ड का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, थोड़ा सा आप इस पे ध्यान दे सकते हैं। ओके, because मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि यूनिवर्स का कहना है कि आप जो भी चाहते हैं, ओके, जो भी आप नेगेटिविटी अपने माइंड में रखे हुए हैं उन्हें रिलीज़ कीजिए। Because यहाँ पर जो भी आपने आंसर यूनिवर्स से मांगा था, जो भी आप चाहते थे कि ये मेरे साथ ही क्यों हुआ, इस तरह के जो भी आंसर, जो भी क्वेश्चन आपने यूनिवर्स से किए थे, जो भी आंसर आपने मांगे थे, इस वक्त वो आंसर आपकी तरफ आ रहे हैं और वो आंसर आपको मिलेंगे बहुत जल्दी। ओके, सो गाइस यूनिवर्स आपसे कहना चाहते हैं कि आप पॉजिटिव रहिए, थोड़ा सा पेशेंस रहिए। Okay okay guys, bye.